महीने तक रोज करें ये काम, मां लक्ष्मी की कृपा से जाग जाएगा भाग्य। कार्तिक महीने में विशेष तौर पर भगवान श्री हरि विष्णु और मां लक्ष्मी की आराधना की जाती है। मान्यता है कि इस महीने पूरे श्रद्धा भाव से प्रभु का चिंतन मनन करने से समृद्धि आती है। कार्तिक महीने की शुरुआत हो चुकी है। धार्मिक दृष्टि से इस महीने को बेहद ही पुण्यदायक माना जाता है। कार्तिक महीने में विशेष तौर पर भगवान श्री हरि विष्णु और मां लक्ष्मी की आराधना की जाती है। ऐसी मान्यता है कि इस महीने पूरे श्रद्धा भाव से प्रभु का चिंतन मनन करने से व्यक्ति के जीवन में सुख समृद्धि का वास होता है। वहीं इस एक उपाय की मदद से आप अपनी आर्थिक दिक्कतों से राहत पा सकते हैं। आइए जानते हैं एक ऐसा ही उपाय जिसे महीने भर कर लेने से मां लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त हो सकता है। कार्तिक उपाय। कार्तिक महीने में तुलसी माता की विधिवत पूजा अर्चना करना बेहद शुभ माना जाता है। रोजाना सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठने का प्रयास करें और मां तुलसी को पवित्र जल से अर्घ्य दें। अगर आप रुपए पैसों की दिक्कतों से जूझ रहे हैं तो शाम के वक्त गोधूली बेला में एक महीने तक तुलसी जी के नीचे घी के पांच दीपक जलाएं। इससे दरिद्रता दूर हो सकती है। वहीं विवाह में आ रही रुकावटें दूर करने के लिए तुलसी जी को सिंदूर और लाल रंग के पुष्प चढ़ाएं और रोज इनकी उपासना करें। मां तुलसी को श्रृंगार का सामान चढ़ाने से मां लक्ष्मी की कृपा पान के साथ साथ विवाह में आ रही अड़चनों को दूर और आर्थिक तौर पर जीवन को मजबूत बनाया जा।